मेरे YouTube page Astro Naresh पर आपका स्वागत है। नमस्कार, मैं हूं नरेश कुमार। सबसे पहले उन दर्शकों का शुक्रिया जिन्होंने पेज को सब्सक्राइब किया है, पेज के ऊपर कमेंट कर रहे हैं, वीडियो को शेयर कर रहे हैं और लाइक कर रहे हैं। यदि आप पहली बार पेज के ऊपर आए हैं और वीडियो अच्छा लगता है तो इसे शेयर ज़रूर करिए, इसे सब्सक्राइब ज़रूर करिए। यदि वीडियो अच्छा ना लगे तो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए ताकि हम इसमें सुधार कर सकें। बात कर रहे हैं अप्रैल महीने के राशिफल की और आज बात करेंगे कन्या राशि के जातकों की। कन्या राशि के जातकों के लिए अप्रैल महीने के दौरान जॉब कैसा रहेगा, करियर कैसा रहेगा, कारोबार कैसा रहेगा, आय की स्थिति क्या रहेगी, हेल्थ कैसी रहेगी, स्टूडेंट्स के लिए एजुकेशन कैसी रहेगी, आपका रिलेशनशिप कैसा रहेगा, इस सब की बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे कि अप्रैल के महीने एक अप्रैल के दिन आपकी kundli में ग्रहों का गोचर किस तरह से चल रहा है, अप्रैल के महीने में कौन से ग्रह राशि परिवर्तन करेंगे और उसका आपके ऊपर क्या असर नजर आएगा। आपकी kundli में दूसरे भाव में केतु गोचर कर रहे हैं, ये शुभ गोचर नहीं है, केतु का दूसरे का गोचर शुभ नहीं होता। शनि छठे भाव में गोचर कर रहे हैं, शनि शुभ गोचर में है, ये अच्छा गोचर चल रहा है। गुरु सप्तम में है, सूर्य सप्तम में है, दोनों का गोचर अच्छा नहीं है। बुध, राहु और शुक्र अष्टम में गोचर कर रहे हैं, राहु का अष्टम गोचर अच्छा नहीं होता, शुक्र और बुध अष्टम में अच्छा फल करते हैं, यानी कि आपकी kundli में शनि छठे में और बुध शुक्र अष्टम में अच्छे गोचर में है। मंगल दशम में गोचर कर रहे हैं, ये गोचर अच्छा नहीं है। चंद्रमा ग्यारहवें भाव में है, लेकिन स्थिति बदलेगी अप्रैल महीने के दौरान। देखते हैं कि सबसे पहले क्या बदलेगा। 6 अप्रैल को शुक्र नौवें भाव में आ जाएंगे, इसी भाव के स्वामी हैं, अगेन ये शुभ गोचर में हो जाएंगे, ऑलरेडी शुभ गोचर में है, आगे भी शुभ गोचर में हो जाएंगे। सूर्य आपकी kundli में सप्तम भाव में गोचर कर रहे हैं, अष्टम में चले जाएंगे, पहले भी शुभ गोचर में नहीं है, आगे भी शुभ गोचर में नहीं रहेंगे। ये ट्रांजिट 14 अप्रैल को होगा। 22 अप्रैल को गुरु जो है वो राशि परिवर्तन करेंगे, सप्तम में चल रहे हैं, अष्टम में चल जाएंगे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, दोनों जगह पर गुरु का गोचर शुभ नहीं होता। तो जो गोचर है उसकी स्थिति बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं होने जा रही यदि हम देखते हैं जो अप्रैल में होने हैं। हालांकि एक शुक्र का गोचर शुभ है, वो शुभ ही चलेगा, जो यानी कि जो शुभ है वो शुभ ही चलेगा, जो शुभ है वो शुभ ही चलेगा, उसमें कोई बहुत ज़्यादा सुधार नहीं होने जा रहा। अब बात करेंगे आपकी kundli में काम कैसा रहेगा, आपकी आय कैसी रहेगी। तो जब गुरु सप्तम में गोचर करते हैं तो आय भाव को देखते हैं, इसका मतलब यह है कि मनी फ्लो को लेकर कोई दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन इसके साथ ही यह है कि खर्चे लगातार बढ़ते रहेंगे। उसका कारण यह है कि राहु और शनि दोनों बारहवें भाव को देख रहे हैं, बारहवां भाव खर्चों का भाव होता है और केतु दूसरे भाव में बैठे हैं, ये बैंक बैलेंस का भाव है।
मतलब यह है कि पैसा आएगा, मनी फ्लो बना रहेगा, कोई रुकावट नहीं आएगी, लेकिन खर्च होता जाएगा, उसका असर बैंक बैलेंस के ऊपर नजर आएगा। धन भाव जो है वो थोड़ा सा वीक है, वहाँ पर मनी ड्रेन आउट ज़्यादा दिखा रहा है, तो ड्रेन आउट ज़्यादा है तो उसका मतलब यह है कि बचत नहीं हो पाएगी। ये स्थिति अप्रैल महीने के दौरान रहेगी कन्या राशि के जातकों के लिए कर्म और पैसे के लिहाज से। कर्म हालांकि अच्छा रहेगा, काम के लिए कोई दिक्कत नहीं आएगी। बुध दसवें भाव के स्वामी हैं, शुभ गोचर में है, नौवें में भी आ जाएंगे तो शुक्र जो है वो नौवें भाव के स्वामी हैं, शुभ गोचर में है, नौवें में भी आ जाएंगे तो भी अच्छे रहेंगे। कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात मुझे कर्म के लिहाज से, कारोबार के लिहाज से, प्रोफेशन के लिहाज से, मनी फ्लो के लिहाज से नहीं लग रही है। बात करेंगे रिलेशनशिप की। रिलेशनशिप को लेकर थोड़ी सी दिक्कत ज़रूर नज़र आ रही है, क्योंकि जो सप्तम भाव है वहाँ पर सूर्य है। सप्तम भाव के छठे भाव में यानी कि बारहवें भाव में आपकी kundli में छठे भाव में शनि है, छठे भाव में पापी पापी ग्रह, सप्तम में पापी ग्रह, बुध राहु अष्टम में वहां पर भी पापी ग्रह, यानी कि भाव भी पाप प्रभाव में, भाव पाप कर्तरी में भी, और ऊपर से जो कुटुंब भाव है वहां पर केतु, केतु का कुटुंब भाव में जाना, मंगल का चंद्रमा को देखना, वाणी में आपका अग्रेसिव हो जाना, सूर्य लगन को देख रहे हैं, अगेन अग्रेसिव प्लैनेट, आपको लगेगा जो मैंने कह दिया वही सही है, बस आगे कोई बात नहीं करेगा मेरे। थोड़ा सा ध्यान रखिएगा इस चीज़ को लेकर, ये नुकसान कर सकता है। मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि सूर्य जब लगन को देखते हैं तो आपको ज़िद्दी बना देते हैं, आप स्टैंड लेकर बैठ जाते हैं अननेसेसरी। और जब मंगल भी देख रहे हैं तो फिर आपको लगेगा कि मैं ही राजा हूँ, बस मेरी बात ठीक है। इस चीज़ को थोड़ा सा अवॉइड करिए, ये कन्फ्लिक्ट बढ़ा सकता है। मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जो प्लैनेट्स हैं वो मुझे अच्छा इशारा नहीं कर रहे। पापी प्लैनेट्स का प्रभाव सप्तम, छठे और अष्ट अष्टम भाव के ऊपर है, ये चीज़ें आगे बिगाड़ देंगे। तो थोड़ा सा, चाहे वो आप मेल मेल हैं चाहे फीमेल हैं, थोड़ा सा ध्यान रखिए इस चीज़ को लेकर। यदि आप सिंगल्स हैं तो सिंगल्स के लिए स्थिति थोड़ी सी जो है वो ज़्यादा बेटर हो सकती है आने वाले दिनों में। उसका कारण यह है कि शुक्र जो रोमांस के कारक ग्रह हैं वो नौवें भाव में आ जाएंगे, अपनी राशि में आ जाएंगे, तो थोड़ा सा अच्छा फल करेंगे आपके जो सिंगल्स के लिए, वो थोड़ी सी स्थिति थोड़ी सी ठीक रहेगी। अदरवाइज मैरिड के लिए, मैरिड कपल्स के लिए स्थिति ज़्यादा अच्छी नहीं है। बात करेंगे हेल्थ की। हेल्थ के लिए जिन लोगों को डॉक्टर ने बोला है कि सर्जरी हो सकती है, उनको सर्जरी करवाने का टाइम आ रहा है। शनि छठे में है, केतु छठे को भी देख रहे हैं, अष्टम को भी देख रहे हैं। केतु ऐसे ग्रह हैं जो बॉडी के ऊपर टक लगवा सकते हैं, क्योंकि मंगल की तरह काम करते हैं केतु। मंगल और केतु का प्रभाव ऐसा होता है कि आप सर्जरी की तरफ जा सकते हैं, ये चीज़ आपके साथ हो सकती है। खाने पीने का ध्यान रखिए, बॉडी का लोअर पोर्शन वीक चल रहा है, डाइजेशन संबंधी समस्या आएगी। हो सकता है जो है गॉल ब्लैडर के संबंधित कोई समस्या आ जाए, लीवर के संबंधित कोई समस्या आ जाए या लोअर बैक में कोई इशू आ जाए। ये चीज़ें आपके साथ हो सकती हैं क्योंकि छठा भाव जो है वो पाप प्रभाव में है। ये रोग ऋण शत्रु का भाव होता है। अष्टम भाव पाप प्रभाव में है। सप्तम भाव बॉडी का ये वाला भाव होता है वो पाप प्रभाव में है। तो यहाँ पर चीज़ें थोड़ी सी दिक्कत वाली हैं, थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रूरत पड़ेगी खाने पीने को खास तौर पर। यदि आपका काम ड्राइविंग से जुड़ा है, कंस्ट्रक्शन से जुड़ा है, हैवी मशीनरी से जुड़ा है, जहाँ पर दुर्घटना होने का भय रहता है, वहाँ पर भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ये ऐसा नहीं है कि आपको सर्जरी होगी, हो सकता है कहीं ना कहीं चोट ही लग जाए, तो ये थोड़ा सा सावधान रहने की ज़रूरत पड़ेगी कार्यस्थल के ऊपर खासतौर पर हेल्थ के लिहाज से। अब बात करेंगे आपके एजुकेशन की। एजुकेशन के लिहाज से चीज़ें अच्छी हैं क्योंकि गुरु चंद्रमा को देख रहे हैं। जब गुरु की दृष्टि चंद्रमा के ऊपर पड़ती है तो आप में फोकस बन जाता है, आप में थोड़ा सा टेम्परामेंट आ जाता है, आप थोड़ा सा संयम से काम लेते हैं, गुरु संयम करवाते हैं। गुरु के कारण आपको एजुकेशन जो है वो आपका अच्छा हो जाएगा। बुध ऑलरेडी शुभ गोचर में चल रहे हैं, जो एकेडमिक एजुकेशन के जो है वो कारक ग्रह हैं। इससे आपको चीज़ें जो है वो काफ़ी अच्छी नज़र आएंगी एजुकेशन के सेक्टर में ख़ासतौर पर, तो आपको उसके अच्छे फल देखने को मिलेंगे। तो ये कन्या राशि के जातकों के लिए अप्रैल महीने का राशिफल है। ये वीडियो आपको कैसा लगा इस पर कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिए। यदि इसमें कोई सुधार की गुंजाइश है वो भी बताइए। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो इसे शेयर ज़रूर करिए, पेज को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।